अस्सलाम वालेकुम। CAF 7 Lecture 70, आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। इससे पहले हमने इस चैप्टर में वाइंडिंग अप के कंसेप्ट्स पढ़े। सबसे पहले हमने स्टडी किया मोड्स ऑफ वाइंडिंग अप कितने हैं। हमें पता चला तीन तरह के वाइंडिंग अप के मोड्स हैं, voluntary, subject to supervision of court और by court. Voluntary winding up में क्या होता है, लिक्विडेटर और लिक्विडेशन का जितना भी प्रोसीजर है वो सारे का सारा कंपनी की ज़ेरे निगरानी, यानी मेंबर्स की ज़ेरे निगरानी या क्रेडिटर की ज़ेरे निगरानी किया जाता है। कोर्ट की किसी लेवल पे इन्वॉल्वमेंट नहीं होती। Subject to supervision of court का मतलब क्या है कि वाइंडिंग अप के लिए प्रोसीडिंग सारी की सारी कंपनी कर रही होगी, लेकिन कोर्ट सुपरवाइज कर रही होगी कि क्या ये सारे प्रोसीजर्स ठीक परफॉर्म किए जा रहे हैं, कहीं किसी क्रेडिटर या मेंबर के साथ कोई ज्यादती तो नहीं हो रही। यह है सुपरविजन, यानी सुपरविजन में कोर्ट का रोल सिर्फ सुपरवाइज देखने की हद तक होगा, जहां पे जरूरत होगी कोर्ट इंटरफेयर करती है, वरना नॉर्मली कोर्ट इंटरफेयर नहीं करती। यह subject to supervision of court. और वाइंडिंग अप बाय कोर्ट का मतलब क्या है कि कंपनी की मैनेजमेंट साइड पे, कंपनी की मैनेजमेंट सारे डायरेक्टर चीफ एग्जीक्यूटिव को घर भेज दिया जाता है और कोर्ट अपॉइंट करती है एक ऑफिशियल लिक्विडेटर को। पहले प्रोविजनल मैनेजर जब तक प्रोसीडिंग चल रही है, और जब वाइंडिंग अप ऑर्डर पास हो जाए उस वक्त फिर ऑफिशियल लिक्विडेटर को अपॉइंट किया जाता है जो कि कंपनी के मामलात को मैनेज करता है और कंपनी को वाइंड अप करता है। जो हमारे सिलेबस में सबसे ज़्यादा मटेरियल है, सबसे ज़्यादा कंसेप्ट डिस्कस हुआ है, वो है winding up by court. Winding up by court में अभी तक हमने क्या स्टडी किया, हमने स्टडी किया वो कौन से सर-, सबसे पहले स्टडी किया कौन से सर्कमस्टेंसेज हैं जिनमें किसी कंपनी को वाइंड अप किया जा सकता है बाय कोर्ट। हमने स्टडी किया उसके बाद वो कौन से, अ, पर्सन्स हैं जो कि अप्लाई कर सकते हैं कोर्ट को फॉर वाइंडिंग अप, ठीक है, वो हमने स्टडी किया। फिर इसके बाद सबसे अहम चीज़ हमने स्टडी किया कि ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट किस तरीके से होगी, अपॉइंटमेंट कौन करेगा, अपॉइंटमेंट किस लिस्ट में मौजूद प्रोफेशनल्स की अपॉइंटमेंट की जाएगी और उसके, अ, कैजुअल वैकेंसी के बारे में हमने स्टडी किया। तो अभी तक हम अपने चैप्टर के जिस हिस्से में हैं उसमें हमने ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट को कवर कर लिया, यानी ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट हो गई। अब इस ऑफिशियल लिक्विडेटर का काम क्या है, आज के लेक्चर में हम ये स्टडी करेंगे ऑफिशियल लिक्विडेटर का असल में काम क्या है। इससे पहले हमने उसकी अपॉइंटमेंट के रूल पढ़ लिए। लास्ट लेक्चर में हमने क्या स्टडी किया था, ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट के रूल, उसका क्राइटेरिया, उसकी अपॉइंटमेंट, कैजुअल वैकेंसी वगैरह वगैरह। क्या ऑफिशियल लिक्विडेटर एक दफ़ा अपॉइंट हो जाए रिजाइन कर सकता है? रिजाइन नहीं कर सकता एक्सेप्ट इन पर्सनल डिसेबिलिटी के केस में। और अगर वो रिजाइन करता है पर्सनल डिसेबिलिटी के केस में तो जब तक कैजुअल वैकेंसी फिल नहीं होती वो कंटिन्यू करेगा। बहरहाल आज के लेक्चर में हम क्या स्टडी करने लगे हैं? ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट हो गई, अब आगे क्या करना है उसने? ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट हो गई, अब आगे क्या करना है? दो काम उसने करना है, याद रखिएगा। ऑफिशियल लिक्विडेटर ने कितने काम करने हैं? दो काम करने हैं। एक, स्टेटमेंट लेनी है मैनेजमेंट से, मैनेजमेंट में स्टेटमेंट लेगा और उसकी बेस पे उसको रिफाइन करके कुछ चीजें एक रिपोर्ट की शक्ल देके रिपोर्ट सबमिट करवाएगा कोर्ट को। यानी ऑफिशियल लिक्विडेटर ने क्या करना है? एक हाथ से स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स कलेक्ट करनी है मैनेजमेंट से और दूसरे हाथ से रिपोर्ट सबमिट करवानी है कोर्ट को। ठीक है, दोनों में फर्क है, एक है स्टेटमेंट और एक है रिपोर्ट, इन दोनों में फर्क ध्यान में रखिएगा। स्टेटमेंट, तो आज के हमारे दोनों लर्निंग ऑब्जेक्टिव यही है, एक है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और दूसरा है रिपोर्ट। नोट कीजिए, लिखा है statement of affairs to official liquidator और फिर लिखा है report by official liquidator. To official liquidator का मतलब क्या है कि ये स्टेटमेंट ऑफिशियल लिक्विडेटर को सबमिट करवाई जा रही है, और बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर का मतलब क्या है कि ये रिपोर्ट ऑफिशियल लिक्विडेटर सबमिट करवा रहा है। अच्छा, अब इसमें सबसे पहले तो ये चीज ध्यान में रखिए कि दोनों के कंटेंट्स जब हम स्टडी करेंगे ना कि स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के कंटेंट्स क्या हैं और जो लिक्विडेटर को, ऑफिशियल लिक्विडेटर को सबमिट करवाई जा रही है, और रिपोर्ट के कंटेंट्स क्या है जो ऑफिशियल लिक्विडेटर आगे कोर्ट को सबमिट करवा रहा है, तो आपको पता चलेगा कि दोनों के कंटेंट्स तकरीबन एक जैसे हैं। तकरीबन, एग्जैक्टली नहीं कह रहा, तकरीबन एक जैसे हैं। यानी वही इंफॉर्मेशन जो है वो कंपनी की मैनेजमेंट ऑफिशियल लिक्विडेटर को प्रोवाइड करती है स्टेटमेंट की शक्ल में, और उसे ही कुछ थोड़ा बहुत वेरीफाई करने के बाद, वेरीफाई करने के बाद ऑफिशियल लिक्विडेटर उस रिपोर्ट को सबमिट करवा देता है कोर्ट को। जैसे फर्ज कीजिए मैनेजमेंट की तरफ से उसे पता चलेगा सर हमारे ये एसेट्स है, ये लाइबिलिटीज है, ठीक है, तो ऑफिशियल लिक्विडेटर क्या करेगा, उन एसेट्स और लाइबिलिटीज को थोड़ा वेरीफाई करेगा। जैसे एसेट्स है तो उनकी किसी वैल्यू से उनकी वैल्यूएशन करवाएगा, और जो फाइनल वेरीफाइड फिगर्स हैं ये कोर्ट को सबमिट करवाएगा। है चीज वही लिस्ट ऑफ एसेट्स, फर्क सिर्फ ये क्या है कि ऑफिशियल लिक्विडेटर की चेकिंग के बाद, वेरिफिकेशन के बाद उसकी ऑथेंटिसिटी बढ़ गई। तो मेन कंसेप्ट, पहले स्टेटमेंट सबमिट करवाई जाएगी statement of affairs official liquidator को, और उसके बाद ऑफिशियल लिक्विडेटर रिपोर्ट सबमिट करवाएगा कोर्ट को।
ये क्लियर हो गया स्टेटमेंट और रिपोर्ट में फर्क। अच्छा, मैंने कहा कि स्टेटमेंट ऑफिशियल लिक्विडेटर को स्टेटमेंट सबमिट करवाई जाएगी। कौन सबमिट करवाएगा? कौन सबमिट करवाएगा ये स्टेटमेंट? मैनेजमेंट। मैनेजमेंट से मुराद CFO, CEO, director, company secretary, ये लोग। अच्छा, क्या करंट वाले लोग तो करवाएंगे ही करवाएंगे ना, क्या अगर कोई प्रीवियस सीएफओ सीईओ है उसके पास भी हो सकता है कोई रेलिवेंट इंफॉर्मेशन हो, उससे भी कोई स्टेटमेंट निकलवाई जा सकती है? ये क्वेश्चन है। ला इसका जवाब देता है यस, बिल्कुल निकलवाई जा सकती है, लेकिन बहुत ज़्यादा पुराने सीएफओ सीईओ से नहीं, ऐसे सीएफओ सीईओ से नहीं जो पाँच साल, छः सात, आठ साल, दस साल पहले कंपनी को छोड़ के जा चुका है, बल्कि वो जो तकरीबन एक साल के अंदर अंदर सीएफओ सीईओ रहा है। तो पहली चीज, स्टेटमेंट ऑफिशियल लिक्विडेटर को कौन देगा?
मैनेजमेंट कंपनी
स्टेटमेंट अफेयर्स कौन, किसकी जिम्मेदारी है?
Director CEO
director, CFO, CEO, company secretary.
secretary
और ये तो हो गया कि ऑफिशियल जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स है वो किससे ली जाएगी। अब रिपोर्ट किसको दी जाएगी? कोर्ट को, और इसकी एक कॉपी रजिस्ट्रार को भी सबमिट करवाई जाती है। तो दो कंसेप्ट्स हैं, एक है रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर, यानी ऑफिशियल लिक्विडेटर आगे किसको रिपोर्ट देगा? कोर्ट को, और एक कॉपी सबमिट करवाएगा रजिस्ट्रार को। और एक कंसेप्ट है statement of affairs. Statement of affairs, पानी पिला दीजिएगा। Statement of affairs to official liquidator, वो स्टेटमेंट जो ऑफिशियल लिक्विडेटर को दी जाएगी। अब अगर आपको याद हो तो, तो इसके पर्टिकुलर्स हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिए थे, याद है? पर्टिकुलर लास्ट लेक्चर में पढ़े थे, भूल गए होंगे। ऐसा कीजिए, आपको तीन मिनट दे रहा हूं, आपने इन पर्टिकुलर्स को पढ़ना है और इसमें कोई भी एक एग्जाम्पल ऐसी हो जो आपको समझना है तो आप पूछ लीजिएगा। ये है हमारे पेज 194 पे, लर्निंग ऑब्जेक्टिव 6, पेज 194। इस पे वो बता रहा है कि जो statement of affairs official liquidator को सबमिट करवाई जाएगी उसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन इंक्लूड होगी। इसको पढ़ लीजिए, फिर इसमें से क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगा। अभी पॉज कीजिएगा।
जी, तो पर्टिकुलर्स हमने स्टडी किए थे लास्ट लेक्चर में स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के, जो किसको स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स किसको सबमिट करवाई जाती है, किसको सबमिट करवाई जाती है? ऑफिशियल लिक्विडेटर को। कौन सबमिट करवाता है? Chief executive, CFO, company secretary वगैरह, डायरेक्टर वगैरह। अच्छा, मुझे ये बताइए, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स के कंटेंट्स हमने स्टडी किए थे, अब मैं आपसे दो तीन एग्जांपल शेयर कर रहा हूँ, आपने मुझे बताना है कि क्या ये एलिमेंट, ये इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में आती है क्या नहीं आती। पहला क्वेश्चन, एसेट्स एंड लायबिलिटीज की लिस्ट स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में आएगी, क्रेडिटर्स की लिस्ट, सिक्योर डेट कितना है, अनसिक्योर्ड डेट कितना है, ये लिस्ट आती है। अच्छा, शेयर कैपिटल की इंफॉर्मेशन, शेयर कैपिटल की इंफॉर्मेशन नहीं है स्टेटमेंट अफेयर्स में, शेयर कैपिटल के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं आएगी। अच्छा, कंपनी के मेंबर्स कौन कौन से हैं, कंट्रीब्यूटरी, ये इंफॉर्मेशन भी नहीं आएगी। कंपनी के मेजर कॉन्ट्रैक्ट्स कौन से चल रहे हैं, मेजर कॉन्ट्रैक्ट्स कौन से चल रहे हैं, मेजर कॉन्ट्रैक्ट, ये भी नहीं आएंगे। अच्छा, लीगल केसेस कंपनी के अगेंस्ट जो पेंडिंग है, ये आएंगे, बिल्कुल ठीक है। तो इसका मतलब हुआ कि हमें पता है कि स्टेटमेंट फेज में कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन इंक्लूड की जाएगी, ठीक है। अच्छा, ये सारी इंफॉर्मेशन जब आगे official liquidator, official liquidator report बना के कोर्ट को सबमिट करवाएगा, उसमें ये इंफॉर्मेशन तो होगी, लेकिन मे भी कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी हो, ठीक है। जैसे शेयर कैपिटल की बात मैंने की, जैसे ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स की बात की, जैसे मैंने कंट्रीब्यूटरीज की बात की कि मेंबर्स या कंट्रीब्यूटरी कौन होंगे, ये इंफॉर्मेशन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में नहीं आते, लेकिन जो रिपोर्ट ऑफिशियल लिक्विडेटर सबमिट करवाता है आगे कोर्ट को, उसमें ये इंफॉर्मेशन आएगी। चलिए अब हम स्टेटमेंट अफेयर्स के हवाले से बाकी के कंसेप्ट स्टडी करते हैं पर्टिकुलर्स के अलावा। पहला concept, who shall submit statement, statement affairs कौन सबमिट करवाएगा? चीफ एग्जीक्यूटिव, सीएफओ, डायरेक्टर्स और कंपनी सेक्रेटरी, ये सबमिट करवाएंगे। चार लोग, नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछ सकता है कौन सबमिट करवाएगा, director, CFO, CEO, company secretary. Next, next concept, कब सबमिट करवाएंगे, कब सबमिट करवाएंगे? अगर, अच्छा, इसमें कंसेप्ट हमने स्टडी किया था रेलिवेंट डेट। रेलिवेंट डेट आपको पता क्या है? कहता है within 15 days from relevant date. Relevant date क्या है? रेलिवेंट डेट क्या है?
Date of winding up नहीं, डेट ऑफ वाइंडिंग अप नहीं है। ये डिपेंड करता है प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट किया गया कि नहीं किया गया, ठीक है। बाज़ औक़ात कोर्ट के पास जब एप्लीकेशन आती है ना, कोर्ट कहती है हाँ कोई ये कंपनी की मैनेजमेंट तो फ्रॉड में इन्वॉल्व है, ये तो कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स रिकॉर्ड वगैरह मेंटेन नहीं कर रहे, ये कोई दो नंबरी कर रही है। अच्छा, कंपनी को वाइंड अप करना है कि नहीं करना, ये फैसला तो हम बाद में करेंगे, क्योंकि मैनेजमेंट फारिग है और ख़तरा है कि ये मजीद नुकसान पहुंचा सकती है कंपनी को, तो वाइंडिंग अप का फैसला बाद में होगा। अभी आर्जी तौर पे प्रोविजनली एक पर्सन को हम अपॉइंट कर रहे हैं जो मैनेजमेंट की जगह पे कंपनी को मैनेज करेगा, वो है प्रोविजनल मैनेजर। अगर तो कोर्ट ने प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट किया हो तो जिस दिन प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट हुआ वो है हमारी रेलिवेंट डेट। और अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट नहीं हुई, जैसे कंपनी ने कहा चलो एप्लीकेशन आई है, मैनेजमेंट ठीक काम कर रही है, हम जरा हालात का जायजा लेके फैसला करेंगे वाइंडिंग अप करनी चाहिए कि नहीं। अगर प्रोविजनल मैनेजर को अपॉइंट नहीं किया गया तो date of winding up order ये हमारी होगी रेलिवेंट डेट। तो relevant statement of affairs management ने कब जमा करवानी है प्रोविजनल मैनेजर ऑफिशियल लिक्विडेटर को, कब जमा करवानी है? Within 15 days from relevant date. इसका मतलब है ये statement of affairs provisional manager को भी जमा करवाई जा सकती है अगर प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट हुआ है। अगर प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट नहीं हुआ तो यह ऑफिशियल लिक्विडेटर को सबमिट करवाई जाएगी। कितने अरसे में? विद इन 15 डेज।
एप्लीकेशन
नहीं, within 15 days from relevant relevant date के ऊपर फोकस कर रहा हूं मैं। रेलिवेंट डेट का मतलब क्या है? अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट हुई है तो प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट की डेट होगी रेलिवेंट, उसके 15 दिन के अंदर अंदर स्टेटमेंट अफेयर्स प्रोविजनल मैनेजर को सबमिट करवाई जाएगी। और अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट नहीं हुई तो फिर इसका मतलब है वाइंडिंग अप ऑर्डर पे ऑफिशियल लिक्विडेटर की अपॉइंटमेंट हुई होगी, तो फिर वाइंडिंग अप ऑर्डर के 15 दिन के अंदर अंदर ये स्टेटमेंट सबमिट करवाई जाएगी। किसको? ऑफिशियल लिक्विडेटर को। क्लियर? अच्छा, इसका मतलब ये हुआ 15 दिन के अंदर अगर प्रोविजनल मैनेजर अपॉइंट हुआ तो उसके 15 दिन के अंदर अंदर उसे, या ऑफिशियल लिक्विडेटर का केस है वाइंडिंग अप के ऊपर, तो फिर वाइंडिंग अप ऑर्डर के 15 दिन के अंदर अंदर ऑफिशियल लिक्विडेटर को स्टेटमेंट सबमिट करवाई जाएगी। ये 15 दिन का टाइम एक्सटेंड भी किया जा सकता है अप टू 45 डेज, यानी 15 की बजाय ये बढ़ के यानी 30 दिन इसमें और, और ऐड हो सकते हैं, 15 दिन में 30 दिन और ऐड हो सकते हैं। लेकिन प्रोविजनल मैनेजर और ऑफिशियल लिक्विडेटर की डिस्क्रिशन है, डिस्क्रिशन है, वो अगर ऐड करना चाहे तो करे। इसलिए कि आगे चल के हम स्टडी करेंगे, लॉ ने ये कहा है जिस तरह टाइम पीरियड है ना कि statement of affairs official liquidator को या प्रोविजनल मैनेजर को कब सबमिट करवाई जाएगी, उसी तरह टाइम पीरियड है कि ऑफिशियल लिक्विडेटर आगे रिपोर्ट कब सबमिट करवाएगा।
आगे रिपोर्ट कब सबमिट करवाएगा कोर्ट, उसके लिए 60 डेज है फ्रॉम रेलिवेंट डेट, वो उसकी अपॉइंटमेंट से है। इसका मतलब ये हुआ कि तकरीबन अगर जितना टाइम एक्सटेंड करेगा ना ऑफिशियल लिक्विडेटर मैनेजमेंट को स्टेटमेंट अफेयर्स सबमिट करवाने के लिए, उतना ही बाद में खुद उसका टाइम कम होता जाएगा, क्योंकि उसने 60 डेज के अंदर अंदर सबमिट करवाना है। तो क्लियर, क्या कंसेप्ट समझा अभी हमने? एक ये कि ऑफिशियल जो स्टेटमेंट अफेयर्स है वो ऑफिशियल लिक्विडेटर को कब सबमिट करवाई जाएगी? Within 15 days from relevant date, और ये टाइम एक्सटेंड हो सकता है अप टू 45 डेज। और फिर आगे ऑफिशियल लिक्विडेटर ने रिपोर्ट कब सबमिट करवानी है कोर्ट को? Within 60 days of appointment. ठीक है, टाइम पीरियड क्लियर हो गया। ये पता चल गया हमें कि स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स किसने सबमिट करवानी है, क्लियर, कब सबमिट करवानी है, ठीक है, जिसको एक्सटेंड किया जा सकता है up to 45 days by provisional manager, official liquidator और कोर्ट।
क्या क्या जमा क्या क्या जमा
क्या क्या, हाँ, क्या क्या जमा करवाना है ऑफिशियल, ये हमने स्टडी कर लिया। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में क्या क्या इंफॉर्मेशन इंक्लूड होगी हमने स्टडी कर लिया, कर लिया ना, क्या क्या होगी बताइए?
Assets, liability.
Assets और लाइबिलिटीज की डिटेल, और बताइए
सिक्योर्ड डेट और अनसिक्योर्ड।
डेट्स, सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड डेट्स में क्लासिफिकेशन, और क्या होगा?
डेटर्स के नेम, एड्रेस और ऑक्यूपेशन। डेटर्स के नेम,
डेटर्स के नेम, एड्रेस, ऑक्यूपेशन और amount realised, expected to be realised.
Pending
180 days के अंदर अंदर जहाँ जहाँ कंपनी ने अपने बिजनेस कंडक्ट किया।
हाँ जी, प्रीवियस 180 डेज में जहां जहां कंपनी ने बिजनेस, अ, कंडक्ट किया है उस प्लेस की डिटेल, ये सारी इंफॉर्मेशन और कुछ मजीद इंफॉर्मेशन भी स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में इंक्लूड की जाएगी। रीइंबर्समेंट ऑफ एक्सपेंसेस, अगर इन लोगों को, अब देखें ऑफिस, ये लोग घर जा चुके थे, ये लोग कैसे पता चला घर जा चुके थे? वाइंडिंग अप ऑर्डर पास हुआ जब ऑफिशियल लिक्विडेटर अपॉइंट हुआ, घर जा, इनको घर से बुलाया और इन्हें कहा कि आके ये काम करो, ये स्टेटमेंट बनाओ, तो क्या ये कुछ अपने पैसे मांगेंगे? कहेंगे सर आने जाने का किराया कुछ है, कुछ हमारा टी ए डी ए, कुछ अलाउंस वगैरह तो दीजिए। क्या ऑफिशियल लिक्विडेटर या प्रोविजनल मैनेजर इस स्टेटमेंट को बनाने के एवज इनको कंपनसेट कर सकता है, इन लोगों के जो एक्सपेंसेस हुए उनको रीइंबर्स कर सकता है? लॉ ने कहा यस। ठीक है, प्रोविजनल मैनेजर या ऑफिशियल लिक्विडेटर इन पर्सन्स को जिस जो उसे स्टेटमेंट दे रहे हैं, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर सबमिट करवा रहे हैं, इनके एक्सपेंसेस रीइंबर्स करवा सकता है।
हाँ ये जाहिर है कंपनी अपनी जेब से थोड़ी देगा, वो कंपनी के ही एसेट्स में से देगा। कंपनी के पास कोई ना कोई कैश पड़ा होगा ना, बैंक में पैसे पड़े होंगे, ठीक है। ये तो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स देखे, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में कैश और बैंक बैलेंस आता है कि नहीं आता? बिल्कुल आता है, कैश एंड बैंक बैलेंस। और ये उस रिपोर्ट में भी आता है जो ऑफिशियल लिक्विडेटर ने कोर्ट को सबमिट करवाने हैं, ठीक है। Cash and bank balance common है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में भी और रिपोर्ट में भी। ये दोनों कंसेप्ट मिला के इसलिए पढ़ा रहा हूं ताकि आपको फर्क रहे। इकट्ठे जब असल में जब दो चीजें मिलती जुलती होती हैं ना, उनको कंपैरिजन फॉर्म में पढ़ाना बेहतर होता है ताकि दोनों में डिफरेंस क्लियर रहे। दोनों को आज इकट्ठे पढ़ाने का मकसद ये नहीं है कि दोनों को आप मिक्स कर दें और कंफ्यूज हो जाएं, बल्कि मकसद क्या है कि इन कंपैरिजन आपको दोनों में फर्क रहे। जैसे अभी मैंने आपको फर्क बता दिया, बहुत सी चीजें कॉमन है, जो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स हैं वही रिपोर्ट में भी है, लेकिन कुछ चीजें डिफरेंट भी हैं। जैसे वो कौन सी इंफॉर्मेशन है जो कि रिपोर्ट में है, जो रिपोर्ट रजिस्ट्रार सबमिट करवा, सॉरी ऑफिशियल लिक्विडेटर सबमिट करवाएगा कोर्ट को, उसमें है, लेकिन वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में नहीं है।
कॉन्ट्रैक्ट्स की डिटेल आप
कॉन्ट्रैक्ट्स की detail ongoing, shares holder, share capital के बारे में इंफॉर्मेशन
share holder वाला होल्डिंग और सब्सिडरी वाला।
जी, और होल्डिंग सब्सिडी के बारे में इंफॉर्मेशन। अब वो कहता है कि आप जो कंपनी के करंट सीएफओ, सीईओ वगैरह थे उनसे तो आपने स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स बनवा ली, अगर कुछ इंफॉर्मेशन प्रिपेयर करने के लिए पास्ट के पुराने कोई सीएफओ, सीईओ, सेक्रेटरी वगैरह की ज़रूरत है, क्या उससे भी स्टेटमेंट निकलवाई जा सकती है? क्या जो CFO, CEO, company secretary, director या officer of the company company को छोड़ चुके हैं, कंपनी को छोड़ चुके हैं, उनसे स्टेटमेंट रिक्वायर की जा सकती है? यस, कोर्ट से इजाजत लेके ऑफिशियल लिक्विडेटर जो पास्ट के सीएफओ, सीईओ या एम्प्लॉयज हैं उनसे भी स्टेटमेंट ले सकता है, लेकिन कौन से वाले? जो कि एक साल पुराने, within one year before relevant date से एक साल पहले तक, एक साल विद इन वन ईयर, एक साल पहले तक कंपनी के डायरेक्टर या सीएफओ, कंपनी सेक्रेटरी रहे या कंपनी की फॉर्मेशन का पार्ट रहे या employ employment of the company में रहे हैं, यानी ऐसे लोग जो कंपनी, इन शॉर्ट हर वो पर्सन जिसका कंपनी से कोई ताल्लुक रहा है किस अरसे में, पिछले रेलिवेंट डेट से एक साल के अंदर, एक साल से पुराने हैं तो फिर उनसे नहीं पूछ सकते, उनसे नहीं पूछ, किससे इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, किससे स्टेटमेंट ले सकते हैं?
पिछले एक साल में रेलिवेंट
जो रेलिवेंट डेट से पहले एक साल के अंदर अंदर कंपनी के डायरेक्टर, ऑफिसर, सीएफओ, सेक्रेटरी रहे हों या कंपनी के एम्प्लॉय रहे हों या किसी भी तरीके से कंपनी की फॉर्मेशन, प्रमोशन, मैनेजमेंट में हिस्सादार रहे हों, उसका पार्ट हिस्सा रहे हों, तो ऐसे लोगों से भी स्टेटमेंट
निकलाई जा सकती।
ली जा सकती है।
निकलवाई जा सकती है। ठीक है, जो विद अच्छा यहाँ पे फिर रेलिवेंट डेट का कंसेप्ट आ गया। तो रेलिवेंट डेट क्या बताया था? रेलिवेंट डेट क्या होती है?
Date of appointment of provisional manager.
date of appointment
अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट हुई है तो date of appointment of provisional manager, वरना date of winding up order. इस स्टेटमेंट की कॉपी कौन हासिल कर सकता है? ऑफिशियल लिक्विडेटर को तो स्टेटमेंट सबमिट करवाई गई ना, ये इसकी कॉपी कौन हासिल कर सकता है? हर क्रेडिटर या कंट्रीब्यूटरी, जिसने पैसे लेने हो या देने हो, जिसने, जिसका लेन देन हो, जिसने पैसे लेने हो या जिसने पैसे देने हो। ऐसा पर्सन जिसने ना पैसे लेने हैं ना देने हैं, ना क्रेडिटर है ना कंट्रीब्यूटरी, वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स की कॉपी हासिल नहीं कर सकता। और अगर वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स की कॉपी हासिल करने के लिए झूठ मूठ का क्रेडिटर या कंट्रीब्यूटरी बनता है, शो करवाता है अपने आप को कि मैं क्रेडिटर या कंट्रीब्यूटरी हूं, लॉ क्या कहता है? उसको हम सजा देंगे, इस जुर्म की सजा देंगे।
पेनल्टी
सजा क्या देंगे ये नहीं बताया उन्होंने,
पेनल्टी पंद्रह।
सजा क्या देंगे ये नहीं बताया उन्होंने, लेकिन उन्होंने ये कहा कि किसी का झूठ मूठ अपने आप को क्रेडिटर या कंट्रीब्यूटरी रिप्रेजेंट करना किस लिए? इसलिए कि वो स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स को इंस्पेक्ट कर सके या उसकी कॉपी हासिल कर सके। ये ऑफेंस है, ये जुर्म है, जिसकी ताजीरात पाकिस्तान के मुताबिक जो भी सजा है वो मिलेगी। क्लियर जी?
क्रेडिटर और कंट्रीब्यूटरी के अलावा कोई लेना क्यों चाहेगा कॉपी?
हाँ, क्रेडिटर कंट्रीब्यूटरी के अलावा किसी को नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल किसी को, क्योंकि उसका काम है। जी,
तो सर मतलब उन मतलब ये जो पेनल्टी इम्पोज होगी जिन पर्सन पे वो क्यों लेना चाहेंगे?
वो क्यों लेना चाहेंगे? वो हो सकता है कि
कंपनी के
किस लिए लेना चाहते होंगे, इसके बारे में लॉ ने नहीं बताया। उसने सिर्फ ये कहा है कि इनके अलावा कोई और बंदा स्टेटमेंट अफेयर्स की कॉपी हासिल नहीं कर सकता।
वो पहले चेक करें कितना पैसा यहाँ पड़ा हुआ है।
हाँ, हो सकता है वो चोर हो, वो डाकू। हाँ, ये बताया ना ना ये बात मेरे जहन में कभी नहीं आ सकती थी जब आए ने, हाँ, जो इनके जहन में आई है। हो सकता है वो चोर डाकू हो, उसने देखना हो कंपनी के पास कितना कैश पड़ा, उनमें कैश इन हैंड की डिटेल होगी ना, उसमें एसेट्स की डिटेल होगी सारा, तो जोरी में कितने पैसे पड़े हैं, तो इसलिए वो कहे कि मैं मेंबर हूँ, मुझे जरा लिस्ट तो दिखाओ।
सर जो आपने एग्जांपल दी थी।
तो उसे नहीं, मैंने कोई एग्जाम्पल नहीं दी थी, ये इसने एग्जाम्पल दिया। चलिए बारह, ये क्लियर हो गया स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स।
पेनल्टी, हाँ पेनल्टी दी जाएगी लेवल टू की, अगर इसकी वायलेशन होगी तो इसकी, हाँ हाँ जी वायलेशन की बात कर रहा है। यहाँ तक क्लियर? अभी तक हमने क्या स्टडी किया है? स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। फिर इसे बताइए, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स किसको सबमिट करवाई जाएगी? ऑफिशियल लिक्विडेटर या प्रोविजनल मैनेजर को। ऑफिशियल लिक्विडेटर कौन सबमिट करवाएगा? कौन सबमिट कराएगा? सीएफओ, सीईओ, डायरेक्टर या secretary of the company. Current भी और जो पिछले एक साल के अंदर अंदर within one year of relevant date company के सीएफओ, सीईओ, सेक्रेटरी या डायरेक्टर रहे हैं या कंपनी की एम्प्लॉयमेंट में रहे हैं या कंपनी की फॉर्मेशन से लिंक रहा है उनका, ऐसे लोग स्टेटमेंट सबमिट करवाएँगे किसको? ऑफिशियल लिक्विडेटर। कब करवाएँगे?
Within 15 days from
Within 15 days from relevant date. Relevant date किसे कहते हैं?
अगर तो
अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट हुई है तो date of appointment of provisional manager, अगर प्रोविजनल मैनेजर की अपॉइंटमेंट नहीं हुई तो date of winding up order. इस ऑफिशियल स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में क्या क्या इंफॉर्मेशन होगी?
कैश एंड बैंक
कैश एंड बैंक के बारे में, प्रॉपर्टी के बारे में, डेट्स सिक्योर्ड, अनसिक्योर्ड, इसके अलावा पेंडिंग लीगल केसेस वगैरह, ये सारी इंफॉर्मेशन वगैरह वगैरह इसमें होगी। अच्छा, इसके लिए क्या इन लोगों को एक्सपेंसेस रीइंबर्स किए जा सकते हैं? बिल्कुल किए जा सकते हैं, ठीक है। और इसकी कॉपी कौन हासिल कर सकता है? क्रेडिटर कंट्रीब्यूटरी। अगर कोई और हासिल करने की कोशिश करेगा तो वो ऑफेंस है, पनिशेबल है। अब आते हैं रिपोर्ट की तरफ। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स क्लियर हो गई, रिपोर्ट की तरफ स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स मिल गई ऑफिशियल लिक्विडेटर को। अब उसने पंद्रह दिन के अंदर अंदर मिल गई, रेलिवेंट डेट के फिफ्टीन डेज में। अब उसने साठ दिन के अंदर अंदर, यानी मजीद पैंतालीस दिन उसके पास है। अगर वो एक्सटेंशन ना अज्यूम कीजिए कोई एक्सटेंशन नहीं दी उसने ऑफिशियल लिक्विडेटर ने, तो अब सिक्सटी डेज के अंदर अंदर उसने
रिपोर्ट करना।
रिपोर्ट बनानी है और सबमिट करवानी है कोर्ट को, और एक कॉपी देनी है रजिस्ट्रार को, ठीक है। When to submit report as soon as possible but within sixteen days from winding up order. यानी वो कह रहा है अगर जल्दी बन जाए ना तो साठ दिन पूरे होने का इंतजार ना करो, रिपोर्ट जल्दी सबमिट करवा दो। इस रिपोर्ट में क्या-क्या पर्टिकुलर्स इंक्लूड किए जाएँगे, अब आपने मुझे बताते जाना है, वापस नहीं देखना स्टेटमेंट अफेयर्स की तरफ, मुझे बताते जाना है कि क्या ये वाला मैटर, ये वाले पर्टिकुलर स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में थे कि नहीं थे। Assets of the company and their value statement affair में भी थे, रिपोर्ट में भी। शाबाश। Detail of trademarks, intellectual property if any, ये नहीं थे। अच्छा, स्पेसिफिकली नहीं थे, लेकिन जो पहली आइटम है ना एसेट्स एंड लाइबिलिटीज की लिस्ट, तो ये भी तो एसेट्स है, ये उस लिस्ट में आ रहा होगा इंटेंजिबल एसेट्स में, तो ये भी थे। Cash and bank balance Authorised and paid up capital ये रिपोर्ट में तो शामिल है, लेकिन स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में शामिल नहीं है। ठीक, लाइबिलिटीज में आप कह सकते हैं कि शायद वो प्रेजेंट करते हो इसको, लेकिन ये specifically authorised and paid up capital. Creditor, secured and contingent liabilities, contingent liabilities, contingent liabilities statement of affairs में थी कि नहीं थी?
Pending
pending suits, legal cases उसमें भी थे। Details of legal cases filed by or against company, ये इंफॉर्मेशन भी थी। List of receivable plus realisable amount, receivable from contributories, कितने कंट्रीब्यूटरीज हैं, किससे क्या क्या अमाउंट रिसीव करने हैं, ये इंफॉर्मेशन नहीं थी, कंट्रीब्यूटरीज वाली इंफॉर्मेशन नहीं थी। Details of ongoing contracts and joint ventures, किसी के साथ एग्रीमेंट्स किया है, जॉइंट वेंचर बिजनेस चल रहा है, कोई प्रोजेक्ट चल रहे हैं, ऑनगोइंग प्रोजेक्ट नहीं है। अच्छा, इसकी मैं एक इंटरेस्टिंग आपको फैक्ट बता दूं, ये रिपोर्ट जो कोर्ट को रिपोर्ट सबमिट करवाई जाती है ना, उसमें ये ongoing contracts and joint venture खास तौर पे इसलिए भी ज़रूरी होता है कि वाइंडिंग अप के वक्त ना एक बड़ा मसला होता है कि वाइंडिंग अप आर्डर तो कोर्ट कहती है हम आज की आज ही पास कर दें, लेकिन कुछ मसले मसाइल ऐसे हैं जो कि अभी सेटल नहीं हो सकते इमीडिएटली। जैसे अगर कंपनी के खिलाफ या कंपनी ने दूसरों के खिलाफ केस फाइल किया है, अब आप खुद सोचें अगर कोर्ट आज वाइंडिंग अप आर्डर दे के कहे पैसे सारे बांट दो क्रेडिटर्स में, कल कला को उस केस का फैसला कंपनी के खिलाफ हो जाए, उसके लिए पैसे कहाँ से आएंगे? तो इसीलिए ये जो लीगल केसेस की डिटेल है, जो कंटिंजेंट लाइबिलिटीज है, ये कोर्ट के सामने लिस्ट आना ज़रूरी है। इसी तरह ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं। अब बताइए अगर कोई प्रोजेक्ट चल रहा है, जैसे फर्ज कीजिए छह महीने का कॉन्ट्रैक्ट किया हुआ है कंपनी ने, और उसमें दो महीने गुजर गए, चार महीने बाकी है, एक, अ, पर्टिकुलर प्रोडक्ट है वो, अ, चार महीने तक, अगले चार महीनों तक मुसलसल किसी एक दूसरी कंपनी को सप्लाई करनी है, क्या ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर देना चाहिए क्योंकि कंपनी को वाइंड अप करार देने लगे? अब कोर्ट ये डिसाइड करेगी कि क्या बेनिफिशियल है, क्या इस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा करना ज़्यादा बेनिफिशियल है या इस कॉन्ट्रैक्ट को अभी ख़त्म कर देना और इसके बदले में डैमेजेस पे करना ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो कोर्ट को इसीलिए सारे जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स हैं, ऑनगोइंग कॉन्ट्रैक्ट्स हैं, इनकी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए ताकि पता चले कितने कॉन्ट्रैक्ट चल रहे हैं, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट कब ख़त्म होगा। क्योंकि मजीद तो कंपनी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर रही होगी, अगर वाइंडिंग अप आर्डर पास कर दिया जाए मजीद कॉन्ट्रैक्ट्स तो कंपनी नहीं कर रही होगी, लेकिन एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट्स का तो कुछ ना कुछ करना है ना, एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स का तो कुछ ना कुछ चलना है, उनको दरमियान में तो नहीं छोड़ सकते।
तो इसीलिए उनका जायजा लेने के लिए कि उनके बारे में बेहतरीन कोर्स ऑफ एक्शन क्या हो सकता है, क्या उनको पूरा करना चाहिए या कि जिन लोगों के साथ एग्रीमेंट किए हैं उनसे रिक्वेस्ट करके उन्हें कहना चाहिए कि आप अल्टरनेट सप्लायर ढूंढ लें और ये कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करते हैं। जो भी बेहतर होगा इस सिलसिले में जो ऑफिशियल लिक्विडेटर है वो भी कोर्ट को अपनी सजेशन देता है कि किस तरीके से कंपनी की वैल्यू को, कंपनी की एसेट्स को हम मैक्सिमाइज कर सकते हैं। फिर detail of holding and subsidiary, अगर कोई होल्डिंग या सब्सिडरी कंपनी है उसकी इंफॉर्मेशन और any other information considered in sale, जो भी जरूरी इंफॉर्मेशन हो जो ऑफिशियल लिक्विडेटर समझता है कि रिपोर्ट का हिस्सा होनी चाहिए या जो कोर्ट उससे रिक्वायर करे कि इसे भी रिपोर्ट का हिस्सा बनाओ, ऑफिशियल लिक्विडेटर उसे रिपोर्ट में इंक्लूड करेगा। ये रिपोर्ट किसको सबमिट करवानी है? कोर्ट, और एक कॉपी रजिस्ट्रार को भी। अगर कोर्ट कहे तो ऑफिशियल लिक्विडेटर कुछ और मैटर्स पे भी रिपोर्ट देगा, जैसे manner of formation of company, कि कंपनी के बनने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं थे, कंपनी की फॉर्मेशन ठीक हुई, प्रमोटर्स ने ठीक काम किया, प्रमोशन और मैनेजमेंट ऑफ कंपनी की फॉर्मेशन, इनकॉर्पोरेशन, प्रमोशन या मैनेजमेंट के हवाले से कोई प्रॉब्लम हो ना, जैसे, अ, ऑफिशियल लिक्विडेटर को लगे कि इन्हें सही मैनर में ऑपरेट नहीं किया गया कंपनी को, मामलात को सही मैनर में नहीं चलाया गया, तो ऑफिशियल लिक्विडेटर इसके ऊपर भी रिपोर्ट देगा कि सर मैनेजमेंट जो है ठीक नहीं, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स इनके आते ही नहीं थे, मीटिंग ही नहीं करते थे छः छः महीने, ठीक है। तो manner of management of company को किस तरीके से मैनेज किया, अच्छे तरीके से मैनेज किया गया कि नहीं कंपनी को, इसके बारे में कमेंट करेगा। वायबिलिटी ऑफ बिजनेस, क्या कंपनी के लिए मजीद बिजनेस करना वायबल है कि नहीं है। देखिए कोर्ट ने कोर्ट की हत्तुल इम्कान कोशिश ये होती है कि अव्वल तो अगर कंपनी को वाइंड अप ना करना पड़े, देखिए ये अल्टीमेट एक्शन होता है, फाइनल एक्शन होता है कोर्ट की तरफ से कि वो कंपनी को वाइंड अप करार दे दे। प्रैक्टिकली क्या होता है कि जो भी इशू है ना, जो हमने स्टार्ट में पढ़ा था कि winding up by court in circumstances की वजह से हो सकती है, इन इश्यूज वो 12-13 की लिस्ट, प्रैक्टिकली कोर्ट उन डेफिशिएंसीज को रिमूव करने की कोशिश करता है। जैसे स्टैट्यूटरी मीटिंग कंडक्ट नहीं हुई, फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल नहीं की गई, बुक्स प्रिपेयर नहीं की गई, मैनेजमेंट फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, तो ऐसा ना समझिएगा कि अगले ही दिन कोर्ट ऑर्डर कर देगा ऐसी कंपनी को वाइंड अप करार दिया जाए, बल्कि कोर्ट पहले ऑर्डर ये इशू करता है कि स्टैट्यूटरी मीटिंग कंडक्ट करवाओ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल करो, इस मैनेजमेंट को चेंज कर दो, बिजनेस को जरा बेहतर तरीके से चलाओ।
ठीक है, पहले कोर्ट की कोशिश ये होती है। उसी तरह ऑफिशियल लिक्विडेटर कोर्ट को ये बता रहा है कि मजीद बिजनेस चलाना मुमकिन है कि नहीं। अगर वायबल हो मजीद बिजनेस चलाना तो फिर court winding up order pass नहीं करेगा, बल्कि मैनेजमेंट को चेंज करने का ऑर्डर कर देगा। ठीक है, लेकिन अगर मजीद बिजनेस चलाना वायबल ना हो तो फिर उसको वाइंड अप कर दिया जाएगा। और other matters if directed by court, अगर कोर्ट कहे मजीद किसी मैटर के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो भी उसे सबमिट करवाएंगे। कुछ समझ आया? आज के लेक्चर में हमने क्या सीखा? हमने दो डॉक्यूमेंट्स के बारे में पढ़ा। वाइंडिंग अप के वक्त में दो डॉक्यूमेंट्स जो सबसे ज़्यादा अहम है वो कौन सी हैं? एक स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स और दूसरा report to court. Statement of affairs कौन सबमिट करवाता है, किसको करवाता है?
Official liquidator.
Official liquidator को करवाई जाती है। स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स कौन करवाता है?
Director, CEO, CEO,
वो डायरेक्टर, CFO, CEO वगैरह। कितने अरसे में?
15 days of relevant
Within 15 days from relevant date. और इसके बाद ऑफिशियल लिक्विडेटर ने कब कोर्ट को सबमिट करवानी है?
60 days.
Within 60 days from winding up order.
Winding
Sir ये
और ये 15 डेज की एक्सटेंशन हो सकती है, अप टू 45 डेज हो सकती है। क्लियर? फिर इसके बाद उसमें मैटर्स हैं, उम्मीद है कि वो आपको समझ आ गई। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई क्वेश्चन है तो पूछिए।
ये डिफरेंस है अफेयर्स वगैरह के, ये ऑफिशियल लिक्विडेटर कहाँ से लेता होगा?
ये सारी इंफॉर्मेशन कहाँ से लेता होगा?
जो डिफरेंस आ रहे हैं
जो डिफरेंस आ रहे हैं वो इंफॉर्मे-, वो कंपनी वो इंफॉर्मेशन कहाँ से लेता होगा? अगर वो इंफॉर्मेशन देखिए, इसमें जो मजीद इंफॉर्मेशन है ना, जैसे authorise and paid up capital है, इस इंफॉर्मेशन को ऑब्टेन करने में भी कंपनी की मैनेजमेंट सीएफओ सीईओ उसकी हेल्प करते हैं, वरना ये कंपनी के ऑफिशियल रिकॉर्ड से भी देख सकते हैं। कंपनी की लेटेस्ट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इंफॉर्मेशन आ रही होगी। ये यहाँ पे एक वैल्यूअर की बात है, वैल्यूअर की बात भी यहाँ पे थी, ये assets of the company and their value. जो स्टेटमेंट अफेयर्स है उसमें एसेट्स की लिस्ट आ रही है, उनकी वैल्यू भी, लेकिन ये वो वैल्यू है जो कि किसी रजिस्टर्ड वैल्यूअर ने सर्टिफाई की हो, तो इसके लिए ऑफिशियल लिक्विडेटर किसी वैल्यूअर को एंगेज करता है। तो ये इंफॉर्मेशन या तो with in the company document से मिल जाती है उसे, जो एडिशनल इंफॉर्मेशन है जो कि उससे स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स में रिपोर्ट नहीं हुई, क्योंकि हमने ये स्टडी किया है अभी तक के कंसेप्ट डिस्कशन से हमने ये सीखा है कि रिपोर्ट बाय ऑफिशियल लिक्विडेटर में कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जो statement of affairs to official liquidator में इंक्लूड नहीं होती है। सेंटेंस समझ आया ये? तो वो इंफॉर्मेशन, क्वेश्चन इनका यह है कि वो इंफॉर्मेशन कहां से मिलेगी ऑफिशियल लिक्विडेटर को? ऑफिशियल लिक्विडेटर को वो इंफॉर्मेशन मिलेगी कंपनी के अंदर इंटरनल रिकॉर्ड से या वैल्यूअर से या रजिस्टर, रजिस्ट्रार से।
रजिस्ट्रार से
कहां से मिलेगी?
वो पता रख लेता है।
रजिस्ट्रार से नहीं मिलेगी, रजिस्ट्रार को तो खुद इंफॉर्मेशन देनी है, खुदा का खौफ कर।
नहीं, रजिस्ट्रार से रजिस्ट्रार के पास हर इंफॉर्मेशन होती है, वो ले
डायरेक्टर्स से।
जी, और कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए।
सर आप जैसे कह रहे हैं कि वायबिलिटी ऑफ बिजनेस वो चेक करेगा कि winding up winding up order pass करना है कि नहीं।
जी। Viability of business, viability of business में ऑफिशियल लिक्विडेटर अपना पॉइंट ऑफ व्यू बताता है, आया क्या बिजनेस को कंटिन्यू करना ज़्यादा बेनिफिशियल है कि इसी वक्त बिजनेस को वाइंड अप कर देना ज़्यादा बेनिफिशियल है। अगर उसको लगे कि कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो भी पेंडिंग है लेकिन कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, तो ऑफिशियल लिक्विडेटर कोर्ट को रिकमेंड करेगा कि सर अभी इस कंपनी को बंद ना किया जाए, बल्कि ये जो तीन चार कॉन्ट्रैक्ट्स हैं इनको कंप्लीट होने दिया जाए, उसके बाद वाइंडिंग अप, क्योंकि इससे कंपनी की वेल्थ बढ़ेगी। प्रॉफिटेबल कॉन्ट्रैक्ट है, कंपनी की वेल्थ बढ़ेगी, इससे क्रेडिटर्स को पेमेंट करने में आसानी होगी।
वो कोर्ट ऑर्डर तो पास हो चुका है वाइंडिंग अप ऑर्डर, इसीलिए ऑफिशियल लिक्विडेटर अपॉइंट हुआ है।
जी हाँ, ऑफिशियली बिल्कुल वाइंडिंग अप ऑर्डर, लेकिन कोर्ट इसको डिले कर सकती है।
वो ऑर्डर तो।
ये नहीं होगा कि अब कंपनी को वाइंड अप नहीं किया गया, ठीक है, लेकिन कोर्ट डिले कर सकती है कि चलें जब तक ये दो तीन कॉन्ट्रैक्ट्स पूरे नहीं होते हैं तब तक आप कंपनी को कंटिन्यू करें। वाइंडिंग अप ऑर्डर तो ठीक है पास हो गया है, ठीक है, इसका ये मतलब नहीं वाइंडिंग अप ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा, लेकिन उसको पोस्टपोन किया जा सकता है ताकि एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट्स कंप्लीट हो सके, प्रोवाइडेड कि एग्जिस्टिंग कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा बेनिफिशियल है कंपनी के लिए। और कोई क्वेश्चन? कोई क्वेश्चन नहीं। चलिए फिर, अच्छा कल का लेक्चर प्रोबेबली हमारा लास्ट लेक्चर होगा जिसमें हम other modes of winding up पढ़ेंगे। वाइंडिंग अप बाय कोर्ट यहाँ पे कंप्लीट हो गया, other modes of winding up पढ़ेंगे, फिर इसके कुछ क्वेश्चंस और एमसीक्यूज हैं, इसकी डिस्कशन में इंशाल्लाह कल के लेक्चर में होगी। आज का लेक्चर यहाँ पे ख़त्म करते हैं हम। अल्लाह हाफिज़।